दोस्तों आपके अपने मित्रा ग्रूप आपका स्वागत है आज हम UPSC की एक बेतरीन क्लास करेंगी यह हमारे तीन चैनल है एडू टेक्नो मित्रा एमजे मित्रा एडू ला मित्रा तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को देखने के बाद लाइक कर देना शेयर करेंगे आज की क्लास यह UPSC 2013 का कुष्ण फेपर है और आज हमें फिगर से रिलेटीड ही बहुत ही बढ़िया कुष्ण करेंगे 14 15 कुष्ण करेंगे हमें आज शुरू करते हैं कंसीडर दी फॉलविंग फिगर से 1 2 3 & 4 इन दा फिगर फ्रों 1 2 4 वोट तो शिंबल सरसौन तो चैंज देयर पोजिशन इन ए रेगुलर डायरेक्शन यह रेगुलर डायरेक्शन में हमारी फिगर जो है न चैंज हो रही है इसलिए हमने इनको देखते हुए आंसर निकाल इधर और यह दूसरी भी इधर आगी अब अगले खन्ने में हम देखेंगी कि यह फिगर फिर इधर से लाइन में आगी और दूसरी भी ऐसे लाइन में आगी अब फोर्ट फिगर में देखेंगी तो आपकी यह इधर आगी और यह इधर गई उल्टी डायरेक्शन में गई तो अब अगली figure क्या होगी, आपने ये बताना है, next sheet करते हमें, ये देखो, जो मैंने आपको direction समझाई थी, बिल्कुल ही वैसी direction में, इसलिए अगली next time में ये, ये down आएगी, और ये इसके opposite उपर जाएगी, इसलिए इसका right answer ये figure है, जो के ये B में दी वी है, B is the right answer, next question, य ये हमारा figure का, ये अगला question B, और इसमें direction for the following two items, यानि दो question आएगे, उनके लिए direction है, in each item, there are two sets of figures, first four figures named problem figures and next four figures named answer figure, indicated as A, B, ये जो है, ये आपकी question figure है, ये आपकी answer figure है, A, B, C and D, the problem figures follow a particular sequence, ये जो है problem figure, a particular sequence को follow कर रही है, and next four figures named answer figure, in accordance with the same, which one of the four answer figure should appear as the fifth figure, ये हमने इसमें बताना है, ये हमने इसमें बताना है, यहाँ देखो, पहले बड़े में, ये पहली figure है तो दिये, second में क्या हुआ, ये arrow भारा आ गया, और ये अंदर की तरफ पल्ट गी, और ये उपर उल्ट के, और left को, इसका ये हो गया, L, next figure में क्या हुआ, ये बिलकुल बाहर, इदर right hand को आगी इनकी, और ये figure, ये change नहीं हुई है, ये नहीं हुई change, अगले उसमें क्या है, ये जो है बीच में आ गया, और ये figure, उल्ट के, और इदर left को move हो गया, और इसका इसरफ है right को हुआ, तो इसको देखते हुए, हमारी जो next figure के आएगी, ये अब की बाहर इदर आया था ना, तो ये बाहर की तरफ आएगा, ठीक है, और arrow निचे ही रहेगा, और ये इदर वाड़ी figure का ये L, right को turn हो जाएगा, और दूस इसरे बाड़ी, उल्ट के, लेफ्ट को turn हो जाएगा, जो के figure B में दी हुई है, इसलिए B is the right answer, next question, ये मारा question है, figure based है, और direction 4 दी है, दो में direction थी, problem figure, ये आपकी problem figure है, ये 4 और ये answer figure से, A, B, C, D, अब यहाँ देखो, ये पहले सीधी triangle दी है, arrow निचे है, इसमें क्या अपर की तरफ गया, और left से triangle उपर उठ गया, और ये निचान जो अपलस का है, डाउन आ गया, उसके बाद क्या हुआ है, ये गूम के उधर चली गया, और arrow डाउन आ गया, ये जैसे थी, ये right को पल्ट गया, और arrow डाउन आ गया, और यह arrow अप गया, और ये ball चली गया, उ ये arrow नीचे होगा, तो ये arrow उपर था ना, एक बार नीचे और एक बार उपर होगा, यह arrow नीचे आएगा, और इस पोजिशन में आएगी, और ये दी हूई है, C में, C is the right answer, next question, consider the following diagram, X man working at constant speed से काम कर रहा है, do a certain job in Y days, Y days में उसने काम पूरा करना है, और डेली जो है उसकी working capacity सेम है, तो which one of these diagram shows the relation between X and Y, हर में से कौन सा जो उसको शो करेगा, देखो, each day को work सेम है, तो ये जो ये figure है, ये उसको अच्छी तरह शो करेगा, इसलिए, this figure is the answer, इसको यह आप graph की तोर पर प्लोट करके देखेंगे, तो ये आपका आया हुआ है, इसलिए, ये जो है, ये diagram 4 is the right answer, next question, ये आपको एक matrix दिया हुआ है, और यहाँ पर X में बताना है, consider the following matrix, what is the number of attacks in the above matrix, ये आपने बताना क्या आएगा, इसके कोई similarity डूडते है, ये यहाँ पर दिया हुआ है, इन तीनों को अगर हम जोड दें, तो क्या आएगा, टोटल 10 आएगा, और फस्टी और थर्ड का सम क्या है, ये भी 10 है, दिचे देखते हैं, ये 2 है, और ये 6 है, तो इसका क्या आया, 8, इसको देखते हैं, 2, 2, 4, और 4, 8, ये भी 8 आगया, इसका मल जो फस्ट कॉलम और थर्ड कॉलम है, उनका टोटल, मिडल वाले कॉलम्स की डिजिस के बराबर है, तो यहाँ आपर है, अभी हम देखते हैं, 7 और 3, इसका टोटल है, आपका 10, और इधर 1 है, तो इधर 9 आएगा, ये तभी 10 आएगा, इसलिए X की वेलू है, 9, she is the right answer, नेक्स्ट कॉस्चन, ये 4 कार दे हुए हैं आपको, 4 कार्स हार हाइड, एड़ दी रेट और रुपीज, 6 पर किलो कारों को, और 6 पर किलोमेटर उसको चार देना, तो इस टेबल में मैंने ये प्लॉट कर दी हैं, और हम ये टोटल पेमेंट इतनी दी हुए हैं, ये आपको एक चार्ट दिया हुआ है, इसमें हम ये मानते हैं, मानलो ये सभी X1 जो डिस्टेंस कवर, X1, X2, X3, X4, ये डिस दी हुए है, किलोमेटर पर लिटर, यानि एक किलोमेटर कितने लिटर काईगा, और ये आवर्स दी हुए है, इसको तो हम कॉलम को जो हैं, लास्ट में, इसको हम लास्ट में यूज करें, अभी हम इन सभी का डिस्टेंस निकालेंगे, पहले एक का निकालते हैं, देखो, एका, एका डिस्टेंस कितना लिए हमने, एक्सवन, एक्सवन बराबर है, ये 6 के हिसाब से इसका रेट, तो 6 इन्टू एक्सवन पलस से, एक्सवन अपॉन में इसकी मैलेज आठकी है, और इन्टू 40, ये डिजल की कोस्ट आगे, ये टोटल कोस्ट निकालेंगे, तो इसक इसके तो 5 से करो, आप 5 एक्सवन और 6 एक्सवन बराबर है, 11 एक्सवन और टोटल पेमेंट हुई है, 220, तो एक्सवन बराबर है, 220 अपॉन में 11, इन सभी का हम ऐसी निकाल लेंगे ये, जो टोटल कोस्ट आई है, उससे डिस्टेंस निकाल लेंगे, इसी तरह एक्सटू आजाएगा और इसी तरह X3 और X4 नेक्स सीट पर चलते हैं वहां निकाल रख यह देखो यह फर्स्ट का तो हमारा आया था ही टोटल डिस्टेंग यह और सेकंड का यह आया और थर्ड का यह और फॉर्थ का यह अब जो डिस्टेंस आई हैं हम उसको आवर से डिवाइड कर द करेंगी को हमारी जो यह वाली का रहे उसने ज्यादा मैंटेंट किये इसली इस जी रइट सब्सक्राइब कर देना गंटी जरूर दबाएं ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन वीडियो डालते मिल जाए वीडियो को फरवर्ड करना वीडियो को लाइक करना को सजेस्टन देना और कमेंट जरूर डाला करोई आपको वीडियो कैसी लगी और यह ग्रूपों में शे कुछ नमबर 23 यह हमारे को कुछ फिगर दी हुई है और इनमें कोई पैटरन है तो हमने इसको कुछिन मार को निकालना है यह क्या आएगा तो इसको निकाल के देखते हैं 84 को 12 से डिवाइड करें तो क्या आया 7 और यह 7 का 2 जा मिल्टिप्लाइड वाइड 2 और इधर 81 को 9 स करेंगे तो क्या आया 9 और यह इसका 2 जा 18 आ गया तो इसी पैटरन पर कुछ मार को निकाल लगे इसको इसको इसे हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा 8 और मिल्टिप्लाइड वाइड 2 तो यह आ गया 60 जो के बी में दिया हुआ है बीजदा राइट है 5 यह को और हमारा फॉर दी फॉलंग 5 आइट अभी आपके 5 कुछिन आएंगे और इगराफ को अच्छी तरह समझ ले ना 500 कुछिन फेर इसी गराफ से निकलें यह आपको एगराफ दिया हुआ है इदर परसंटेज दी हुई है यह एज दी हुई है और एज के हिसाब से यह परसंटेज में दिवाइड किया हुआ है सरकल और फिजेक्स, मैथेमेटिक्स, केमेस्ट्री, इस्ट्री, साइकोलोजी, एकनोमिक्स के प्रोफेसर हैं और जो यह ब्लैक है यह है मेल और जो यह डॉट्टिड है यह है फीमेल नीचे गराफ में दिया हुआ है यह यहां पर देखो यह दिय अब पहला question आता है, how many physics professor belong to the age group of 35 to 45, 35 to 45 में ये black दिखा रहे है, कितना है, 40%, अभी किस का बताना है, हमने physics का बताना है, physics के total professor कितने है, 32 तो है male, और 8 है female, यानि 32 पलस में 8, ये होगे total 40, और 40 का 40% है 35-44 से age group की, तो इसको आप निकाल दो, 40 का 40% है, तो ये दोनों 0 कट गी, ये आगया 16, be is the right answer, next question, पुरुसों का मेलाओं से उस्तम अनुपात, यानि जो male और female है, उसका ज़्यादा अनुपात क्या है, यहाँ पर देखो, ये female है, और इधर ये male, तो इनका अनु 32-8, ये कट गया, 4-1, अगले में देखो, ये है 8 और ये है 28, ये 28 और 8, ये कट के आगया आपका, 7-2, अगले में आपका मिस्टी में देखेंगे, ये 16 है, और ये आपके 22, 16-22, 8-11, आगया आप देखेंगे, ये आपके 14 और ये है 10, 10-14, 14, 5 ratio 7 और इदर आपका आगए ये है 6 और ये 4 4 ratio 6 ये आगए 2 ratio 3 का ये भी आगए, अब यहाँ पा आगए ये आपके है 24 और इदर ये है 8, 24 ratio 8 तो ये आगए 3 ratio 1 Which one of the following discipline has the higher ratio male to female male to female की highest ratio क्या है, ये, ये 4 times ऐसा और किसी में नहीं है, तो इसका right answer है A, physics में ये 5 question है इसी graph पर तो आगे कर रहा है, what percentage of all psychological professors are female all psychological professors are female, तो ये psychological professor है, 4 ये हैं और ये 6 तो total कितने होगे P, S, Y P, S, O, L, O ये होगे 4 male और 6 female होगे, total अब female का निकालने है आपने, तो female का निकाल लो female की percentage हागी all by 6 upon 10 or into 100 0 कट गी, बराबर है 60 she is the right answer next question if the number of female physics professors in the age group of 20 to 35 equals 25% of the physics professor ये हैनि female physics professor in the age group इतने equal to 25% of all the physics professor in that age group then what is the number of male physics professor in the age group of 25 to 34 आपनी हाँ देखना है कि ये टोटल देखो 32 तो है male और 8 है female तो कितने होगे physics के प्रोफेसर ये होगे total यानि total professor होगया आपके 40 और ये करे 25 to 34 में 30% है 25 to 34 अब 40 गुना में 30 ये आपका 0 कटके ही आगया 12 बारा आगी ठीक है और उसके बाद कहे रहा है female physics प्रोफेसर in the age group 25 प्रेसेंट यानि 12 into 25 प्रेसेंट ये 4 पकट गया और ये 3 पकट गया कितने है फिर आपको बताना है कि male physics professor कितने है अब टोटल है 12 male female 3 तो male कितने रहागे 9 जो कि option A में दिया हूँ है age the right hand age graph का last question है और if the psychological professor in the university constitutes 2% of all the professor in the university जो psychology के professor है ये 2% है सभी professor का then what is the number of professor in the university university में प्रोफेसर कितने है ये इसमें 4 तो है male और 6 है female तो ये जो psycho के है psycho के total कितने होगे 4 प्लस 6 बराबर 10 जो equal to 2% है तो total professor कितने हुए total professor हुए 10 है upon में 2 और 100 इसको आप आँस से काट दो और ये होगे 500 जो के option B में दिया हुआ B is the right आज के सेशन का हमारे ये लास्ट कुस्चिन है हौ सोल करते है मैं उमीद करता हूँ की सेशन बहुत ही प्यारा गया हुआ ये देखो इसक्वेंस देखो ये इधर clockwise गूम रहे next में क्या किया इसने anti-clockwise कर दिया और इसक्वेंस को उसके बाद क्या किया है दो तोरे anti-clockwise और इसको clockwise कर दिया और जब आप फोर में आएंगी फोर में क्या है ये फर्स्ट वाली सिच्वेशन ठीक है और उसके बाद टू वाली सिच्वेशन आगी आपकी फाइव में ये टू और ये फाइव और त्री वाली सिच्वेशन आपकी आरी आपकी जो थ्री वाली है ये आपकी आरी है इसक्स में यानि के एक छोड़के एक चल रहा है अब ये शिक्स छोड़के सेवन में आपको रिपीट होएगी फर्स्ट वाली ही आएगी इसलिए इसका राइट आंसर है डी डी इस दा राइट आंसर यहां पाएगी डी वाली पोजीशन हर थर्ड पे सेम पोजीशन रिपीट हो रही है गाईस मैं उमीद करता हूँ कि आज का सेशन गया और सारे कुशन अच्छी तरह समझ में आगे होंगे और फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में डालना हम आपका डाउट जूर करेंगे वीडियो को देखने बाद लाइक करना दोस्तों में शेयर करना गुर्पों परवर्ड करना और हमारे तीन चैनल एड़ु टेक्नो मित्रा, एमजे मित्रा, एड़ु ला मित्रा तीन चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक कर देना गुर्पों में शेयर कर देना चैनल सब्सक्राइब कर देना हमारे वीडियो देखने के लिए दन्यवाद मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे भी आप हमारे साथ बने रहेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे फिर मिलेंगे एक और अच्छी नई वीडियो के साथ थैंक यू बाई बाई